नमस्कार दोस्तों फूट गया बादाल भेंकर से अती भेंकर तभाई देखी जा रही है आप सिधा लाइव देख सकते ही इस समय बेंगलूरू के अंदर जन जीवन बुरी तरीके से अस्त व्यस्त हो गया है सडके डूब गई है मौसे भाग का अलट है मौसे भाग ने अगले तीन दिन तक बेंगलूरू में भारी से अतियंत भीस न भारी बारिस का अलट जरी किया है यहाँ चारो और पानी ही पानी न जरा रहा है भेंकर से अती भेंकर बाड़ा गई है करनाटा की राइधानी और भारत का आईटी केंद रहा जाने वाला बेंगलूरू बुद्वार सामको भारी बारिस से एक वर फिर पानी पानी हो गया है सहर, पूरवी, दक्चिन और केंद रे हिसमें भारी बारिस से बुरा हाल हो गया है लोग के वहन भी दुस्तो पानी के तेज भाहों में भेंगई है जैसा आप लाइव में देख सकते हैं कैई बाइक दुस्तो पानी के तेज भाहों में भेंगई है जिनने बचाने का प्रियास के जा रहा है मौसम कारले ने भारी बारिस का संकेत देते हुए दोस्तो रेड अलट जारी कर दिया है और काहे कि ऐसी सिती अगले तीन दिनों तक जारी रह सकती है कल साम साथ वजे के करीब सुरू हुई भारी बारिस के बाद ओपिस से घर जा रहे हैं कई लोग को बचने के लिए मेट्रो इस्टेशनों की सरण लेनी पड़ी है इसे पहले पिछले महिने में भी बेंगलूरू लगातार तीन दिनों तक भारी बारिस के बाद बाड जैसे हाला से जूचता रहा है जनजीवन बुरी तरीके से आस्पियस तो गया है कई सहरों की दूस्तो बिजली भी जा चुकी है दूस्तो आपको वताते यहां आगले तीन दिन तक और ज्यादा भारिस होगी और बता जारा की बंगाल की खाड़ी में 22 अक्टुमर को एक नया चकरवाती सिस्टम बन रहा है जिसके चलते दक्षिर राज्य में भारिसे अतियंत भारी बारिस होगी आप सभी से वेंते हैं कि भारिस की चलते बाहर ना निकले नदिन अलों से दूर रहें इसरक्षित रहें वीडियो को लाइक शेर करें चैनल को सब्स्क्राइब